लड़ने से पहले आप अपने दुश्मन को तो देख लीजिए, क्योंकि अगर आप अपने दुश्मन को बिना देखे सीधा ही मैदान में जाते हैं तो आपकी हार निश्चित है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे YouTube चैनल परीक्षा किंग में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं lekhpal भर्ती परीक्षा 2015 में पूछे गए ग्रामीण परिवेश के क्वेश्चंस के बारे में, क्योंकि पिछले साल के प्रश्न पत्र में ग्रामीण परिवेश का जो पार्ट था बेहद ही कठिन था। ग्रामीण परिवेश के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो सभी डिफ़िकल्ट लेवल के क्वेश्चन थे, इसे कोई मॉडरेट भी नहीं कह सकता है। ऐसे में जिसका भी सपना है lekhpal भर्ती परीक्षा अच्छे नंबरों से पास करने का, तो उसे पिछले साल के प्रश्न पत्र को तो देखना ही चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम्स का लेवल कैसा है, उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस सब चीज़ का आकलन पिछले साल के प्रश्न पत्र से बिल्कुल हूबहू किया जा सकता है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जितने भी लोग हमारे चैनल पर वीडियो को वॉच करते हैं उनमें से 95% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया है। पिछली बार के पेपर में जो gramin vikas का पार्ट था वो लास्ट से था, क्वेश्चन नंबर 76 से लगा के 100 तक। क्वेश्चन नंबर 76, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत के राज्यों में कौन सा स्थान है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, चौथा। भारत के राज्यों में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे पहले स्थान पर राजस्थान है, उसके बाद है मध्य प्रदेश, उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद फिर अपना यूपी चौथे स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर 77, नौवीं पंचवर्षीय योजना में ग्रामीण क्षेत्रों में बीपीएल के लिए निश्चित की गई वार्षिक पारिवारिक आय का स्तर क्या है? इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बीस हज़ार। क्वेश्चन नंबर 78, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष एमजी नरेगा प्रारंभ किया गया? तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 2006। इसे हम लोग नरेगा भी कहते हैं। इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश में 2006 से हुई थी। क्वेश्चन नंबर 79, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित सभी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण है सिवाय, इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, नगरीय औद्योगिक संपदाओं में। क्वेश्चन नंबर 80, उत्तर प्रदेश में प्रमुख रेल इंजन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मुगल सराय क्षेत्र। आप लोगों को पता ही होगा, मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल के पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 81, किस मंडल को विश्व के उत्कृष्ट कालीन उद्योगों का केंद्र माना गया है? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मिर्जापुर। आप लोगों ने अगर वेब सीरीज मिर्जापुर देखी होगी तो उसमें कालीन भैया का जो काम था वो कालीन उद्योग का ही था। क्वेश्चन नंबर 82, जमाबंदी से क्या तात्पर्य है? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भूमि अधिकारों के प्रलेख। क्वेश्चन नंबर 83, उत्तर प्रदेश राज्य के वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख तथा सरका-, सरकारी लेन देन में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सी वेबसाइट तैयार की गई है? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोसवानी। ये 2015 की करेंट अफेयर्स का सवाल है, इसे आप लोग अभी इग्नोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 84, कौन से शास्त्रीय नृत्य रूप का उत्तर प्रदेश में उद्भव हुआ है? इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कथक, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक ही शास्त्रीय नृत्य होता है, वो कथक ही है।
क्वेश्चन नंबर 85, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के अंतर्गत 2022 तक देश में हर ग्रामीण व्यक्ति को उनके घरेलू परिसर में या उनके घरों से क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दिशा में 50 मीटर की दूरी से कम कितने लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पेयजल उपलब्ध होना चाहिए? इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा 70। क्वेश्चन नंबर 86, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का प्रतिवर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व तो क्या है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा आठ सौ उनतीस। क्वेश्चन नंबर 87, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में शौचालयों के निर्माण के लिए नवंबर 2014 में उत्तर प्रदेश सरकार ने डैश करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा छः सौ पचासी। ये भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए करंट अफेयर्स का सवाल है, इसे आप लोग अभी इग्नोर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 88, उत्तर प्रदेश में 75 जिलों सहित कुल कितने प्रमुख मंडल हैं? तो उत्तर प्रदेश में मंडलों की संख्या 18 है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 89, उत्तर प्रदेश राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा 1945। क्वेश्चन नंबर 90, मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत मध्याह्न भोजन के पकाने, परोसने व उपभोग करने में स्वच्छता का ध्यान रखने के लिए जांच पड़ताल कितनी आवृत्ति पर करनी चाहिए? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा दैनिक। एमडीएम का जो कार्य होता है वह रेगुलर बेस पर ही किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 91, अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी लाभार्थियों के लिए उपलब्ध इकाई लागत प्रतिशतता एवं अधिकतम आर्थिक सहायता सब्सिडी धनराशि क्या है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो ये भी करंट अफेयर्स का सवाल है, इसे अभी आप लोग इग्नोर करिएगा। क्वेश्चन नंबर 92, एक ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत पद आरक्षित होने चाहिए? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा 33 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 93, निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश राज्य के अधीनस्थ न्यायिक सेवा के रूप में कार्य करता है? तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा इटावा जिला न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 94, ब्रिटिश शासन के दौरान उत्तर प्रदेश में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी द्वारा किया जाता था? तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा lekhpal द्वारा। क्वेश्चन नंबर 95, राज्यसभा में कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा 31। क्वेश्चन नंबर 96, बीपीएल सूचियों से छूटे हुए बीपीएल परिवारों को लाभ पहुंचाने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा Samajwadi pension scheme. Question number 97, Uttar Pradesh में किस प्रकार की मिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश में चीनी की मिलों की संख्या सबसे अधिक है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 98, SGSY का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। क्वेश्चन नंबर 99, उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात वर्ष 2001 में आठ सौ अट्ठानवे से वर्ष 2011 में डैश तक पहुंचा है। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा 912। क्वेश्चन नंबर 100, मध्य भारत में एक बीघा कितने हेक्टेयर के बराबर होता है?
तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, point two five two nine hectare, यानी एक हेक्टेयर में लगभग चार बीघा ज़मीन होती है। अब आप लोगों ने पिछले साल के ग्रामीण परिवेश के सभी क्वेश्चंस को देख ही लिया है और आप लोगों को खुद ही पता चल गया होगा कि क्वेश्चंस का लेवल कैसा है। इसे कोई मॉडरेट भी नहीं कह सकता, ये सभी डिफ़िकल्ट लेवल के क्वेश्चन हैं। ऐसे में ग्रामीण परिवेश की तैयारी करने के लिए अभी भी काफ़ी टाइम बचा हुआ है और इस पार्ट को जो भी अच्छे से कवर करेगा वही lekhpal की फाइनल लिस्ट में हंड्रेड परसेंट जगह बना लेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।